बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। आई होप कि आप सब बिल्कुल ठीक होंगे। आज हम अपने किचन में बनाएंगे बहुत ही ज़बरदस्त सा fondant. Gelatin के बगैर बनाएंगे और ना सिर्फ ये fondant बनाएंगे बल्कि इसको कलर करना भी सिखाएंगे, इसको स्टोर कैसे करना है और इससे हम एक प्यारा सा रेनबो टॉपर भी बनाएंगे। मैं ये fondant पहली दफ़ा बना रही हूँ। इससे पहले मैंने एक दो बार बस मार्शमेलो fondant बनाया था, लेकिन मार्शमेलो के बगैर fondant मैं पहली दफ़ा बना रही हूँ और इसके लिए मैंने Chef arshad ghaffoor की रेसिपी को फॉलो किया है। तो चलिए देखते हैं कि कैसा बनता है। सबसे पहले मैंने 500 ग्राम्स आइसिंग शुगर ली है। इसको हम किसी बारीक छलनी से छान लेंगे, क्योंकि ये अक्सर लंपी हो जाती है तो इसके लम्प्स ख़त्म हो जाएं इसलिए इसको छानेंगे। जी तो शुगर को अच्छे से छान लिया है। इसके जो लम्प्स रह जाएंगे उनको भी किसी चम्मच से प्रेस करेंगे तो वो भी छन जाएंगे। अच्छा, आइसिंग शुगर आप बाज़ार की यूज़ कीजिएगा, घर पे पिसी हुई चीनी यूज़ नहीं कीजिएगा, क्योंकि जितनी फ़ाइन शुगर होगी उतना ही अच्छा fondant बनेगा। अब इसमें ऐड कर देंगे हाफ़ टेबल स्पून टाइलोस पाउडर और साथ ही इसमें डाल देंगे वन टीस्पून ज़ैंथन गम। ये तमाम चीज़ें आपको बेकिंग स्टोर से इजीली मिल जाएंगी और अगर आपकी सिटी से नहीं मिलती तो आप बेक हाउस से ऑनलाइन भी मंगवा सकते हैं। इन सबको अच्छे से मिक्स कर लेंगे और एक साइड पे रख देंगे। अब यहाँ पर मैंने एक और बॉल लिया है और उसमें मैं डाल रही हूँ वन फोर्थ कप कॉर्न सिरप। इंग्रेडिएंट्स की कंप्लीट लिस्ट आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। कॉर्न सिरप में ऐड कर देंगे ढाई टेबल स्पून पानी, हाफ टी स्पून शॉर्टनिंग का ऐड करेंगे। शॉर्टनिंग की जगह आप चाहें तो घी भी डाल सकते हैं। अब इसमें डाल देंगे हाफ टी स्पून वाइट विनेगर। आप चाहें तो इसमें लेमन जूस भी ऐड कर सकते हैं। हाफ टी स्पून ही इसमें ऐड कर देंगे ग्लिसरीन। ये एडिबल ग्लिसरीन है। अब इसमें कोई सा भी फ्लेवर डाल देंगे। मैं वनीला डाल रही हूँ वन फोर टी स्पून, क्योंकि ये बहुत स्ट्रॉन्ग है। बस आपने ये ख्याल रखना है कि जो भी इसमें फ्लेवर ऐड करें वो कलरलेस होना चाहिए, क्योंकि अगर आप कलर्ड एसेंस डालेंगे तो उससे fondant का कलर वाइट नहीं रहेगा, चेंज हो जाएगा। इन सब चीज़ों को भी हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब हमने जो शुगर वाला मिक्सचर पहले से तैयार करके रखा था वो लेंगे और उसमें ये सारे लिक्विड इंग्रेडिएंट्स डाल देंगे। आप देख सकते हैं कि शॉर्टनिंग अच्छे से हल नहीं हुई, लेकिन कोई मसला नहीं है। जब हम इसको नीड करेंगे तो वो हमारे हाथों की हीट से मेल्ट होके इसमें मिक्स हो जाएगी। शुगर में इन चीज़ों को अच्छे से स्पैचुला से मिक्स कर लें। अच्छा, अगर आपके पास स्टैंड मिक्सर हो तो आप यही काम उसमें भी कर सकते हैं डो हुक का यूज़ करके, लेकिन वो सबके पास नहीं होता, इसलिए ये मैं हाथ से ही बना रही हूँ।
जब ये तमाम चीज़ें अच्छे से शुगर में मिक्स हो जाएंगी तो इनको हम काउंटर पे निकाल लेंगे। मेरे पास ये सिलिकॉन का मैट है, लेकिन अगर ये नहीं हो तो भी कोई मसला नहीं है। आप अच्छे से किचन काउंटर को साफ़ कर लें और डायरेक्ट उस पर बना लें। अब हम इसमें अपना लास्ट इंग्रेडिएंट ऐड करेंगे। यहाँ पर मैंने लिया है 50 ग्राम्स लिक्विड ग्लूकोज़। इसको आप जिस भी बर्तन में निकाल लें उसको पहले थोड़ा सा ऑयल से ग्रीस कर लें। इस तरह ये बर्तन से चिपकेगा नहीं और इजीली निकल आएगा। ये देखिए मैंने कप को ग्रीस कर लिया था तो ये इजीली निकल आया है। अब मैं अपने हाथों को शॉर्टनिंग से थोड़ा सा ग्रीस कर लूँगी और इस लिक्विड ग्लूकोज़ को शुगर वाले मिक्सचर में अच्छे से मिक्स कर लेंगे, यहाँ तक कि ये अच्छे से कंबाइन होके एक डो की शक्ल में आ जाए। जहाँ पर भी आपको लगे कि ये आपके हाथों से ज़्यादा चिपक रहा है, आप हाथों पे थोड़ी सी शॉर्टनिंग या घी लगा लें। अगर आप मेरे चैनल पर न्यू हैं और आपको ये वीडियो अच्छी लग रही है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकॉन को भी प्रेस कर दें ताकि आपको ऐसी अच्छी अच्छी सी वीडियोस देखने को मिलती रहें। ये डो हाथों पे चिपक रही थी तो मैंने दोबारा से शॉर्टनिंग लगा ली है। जब ये इस तरह एक डो की फॉर्म में आ जाए तो आपने इसको नीड करना स्टार्ट कर देना है, बिल्कुल ऐसे जैसे हम रोटी वाले आटे को नीड करते हैं। इसको बहुत ज़्यादा देर तक नीड नहीं करना पड़ेगा, बल्कि सिर्फ 2-3 मिनट ही नीड करना है। 2-3 मिनट्स में ही ये एक स्मूथ सी डो बन जाएगी। जब ये बिल्कुल स्मूथ हो जाए तो इसको उठाएं और इसको इस तरह से स्ट्रेच करके देखें। ये अच्छे से स्ट्रेच हो रही है, इसका मतलब है कि हमारा fondant रेडी हो गया है। इसकी इलास्टिसिटी देखें, बहुत ही ज़बरदस्त है और इसका टेस्ट भी बाज़ार से मिलने वाले fondant के मुकाबले में बहुत अच्छा होता है। और इसको आप एक ही बार ज़्यादा क्वांटिटी में बना के रख भी सकते हैं। ये 3 मंथ्स तक बिल्कुल ठीक रहता है। अब इस fondant को एक बॉल की शेप में ले आएंगे। ये देखें बहुत ही स्मूथ सी बॉल बन गई है इसकी। अब हम इसको प्लास्टिक रैप से कवर कर लेंगे और इसको 2 दफ़ा प्लास्टिक में रैप करेंगे ताकि इसमें एयर ना जाए। एयर लगने से ये ड्राई होके ख़राब हो सकता है। प्लास्टिक रैप से कवर करके मैं इसको एक ज़िप लॉक बैग में डाल रही हूँ और फिर इसको डाल देंगे किसी भी एयर टाइट कंटेनर में और इसको कम से कम 24 घंटे का रेस्ट देंगे। इस fondant को फ़ौरन यूज़ नहीं कर सकते, इसको सेट होने के लिए तकरीबन 24 आवर्स देने पड़ते हैं। उसमें ही अच्छे से सेट होके रेडी हो जाता है और फिर इसको यूज़ कर सकते हैं। और इसको रूम टेम्परेचर पे रखेंगे, कभी भी इसको फ्रिज या फ्रीज़र में नहीं रखेंगे। तो जी अब नेक्स्ट डे है, मैंने fondant को निकाल लिया है। ये थोड़ा सा फर्म हो गया था, इसको हम थोड़ा सा 1-2 मिनट के लिए नीड करेंगे तो ये दोबारा से सॉफ्ट हो जाएगा।
और अगर आपको लगे कि ये आपके हाथों पे चिपकना स्टार्ट हो गया है तो आप हाथों पे थोड़ी सी शॉर्टनिंग लगा लें। इससे ये हाथों पे नहीं चिपकेगा और इसको नीट करना इजी हो जाएगा। ये देखिए fondant फिर से सॉफ्ट हो गया है और बहुत अच्छे से स्ट्रेच होना स्टार्ट हो गया है। अब हम fondant को कलर कर लेंगे। उसके लिए मैंने fondant का एक पीस निकाल लिया है और बाकी के fondant को हम ऐसे नहीं छोड़ेंगे वरना ये ड्राई हो जाएगा। इसको हम क्लिंग रैप में रैप करके रख देंगे। मुझे आज बनाना है rainbow fondant जो कि मैं फ़र्स्ट टाइम बना रही हूँ और वो भी हम बनाएंगे बगैर किसी टूल के। तो इस fondant की हम छोटी छोटी सी बॉल्स बना लेंगे। जितने कलर चाहिए उतनी ही बॉल्स बना लेंगे। फिर एक बॉल ले लेंगे और बाकी की बॉल्स को हम कवर कर देंगे ताकि वो ड्राई ना हो। इस बॉल को मैंने फ्लैट कर दिया है और उस पर कुछ ड्रॉप्स पर्पल कलर के ऐड कर दिए हैं। Fondant को कलर करने के लिए हमेशा जेल कलर्स यूज़ होते हैं, लेकिन मेरे पास वो नहीं थे, इसलिए मैं मिल्कीज़ के लिक्विड कलर्स यूज़ कर रही हूँ। ये कलर काफ़ी कंसनट्रेटेड हैं, इसलिए ये कम यूज़ होते हैं। कलर को अच्छे से हम fondant में मिक्स कर लेंगे और तब तक मिक्स करेंगे जब तक पूरे fondant का एक ही कलर नहीं हो जाता। और ये देखें पर्पल कलर का fondant बन गया है। इसी तरह हम बाकी के कलर्स भी कर लेंगे। अच्छा, कलर करते हुए आपने ये ध्यान रखना है कि आपने हाथों पे थोड़ी सी शॉर्टनिंग लगा लेनी है और जब आप एक कलर कर लें तो अच्छे से हाथों को वॉश करके आप दूसरा कलर बाद में करें, ताकि पहले वाला कलर जो हाथों पे थोड़ा सा लग गया हो वो नेक्स्ट कलर में ना जाए। और fondant का ये सारा काम आपको ग्लव्स के बगैर करना पड़ेगा, क्योंकि ग्लव्स के साथ ये बहुत ज़्यादा स्टिक होता है। अगर fondant बहुत ज़्यादा स्टिकी लगे तो आप थोड़ा सा कॉर्नफ्लोर भी ऐड कर सकते हैं। जी, तो यहाँ पर मैंने छः कलर्स ऐड कर लिए हैं। अब हम इसका टॉपर बना लेंगे। टॉपर बनाने के लिए fondant में थोड़ा सा मैं टाइलोस पाउडर ऐड करूँगी। इसकी कोई एग्जैक्ट क्वांटिटी नहीं है, बस मैं अंदाजे से थोड़ा सा ऐड कर रही हूँ। टाइलोस पाउडर डालने से ये बहुत जल्दी ड्राई हो जाता है और फिर आप इसको इजीली केक पर लगा सकते हैं। टाइलोस पाउडर डाल के भी हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। हाथों पर मैंने हल्की सी शॉर्टनिंग लगाई हुई है ताकि ये हाथों से चिपके नहीं। अब हम इसको दोनों हाथों की मदद से रोल करेंगे और रोल करके इसको इस तरह लंबा सा कर लेंगे। अब मैंने एक केक बोर्ड ले लिया है। केक बोर्ड पे मैंने एक नोज़ल रख दी है। अगर आपको बड़ी रेनबो बनानी हो तो आप कोई कुकी कटर भी यूज़ कर सकते हैं। इस नोज़ल के ऊपर मैंने ये fondant लगा दिया है।
और जितना साइज़ मुझे चाहिए था उतने साइज़ में मैंने कट कर लिया है। इसी तरह हम बाकी के कलर्स को भी रोल कर लेंगे और इसके साथ लगाते जाएंगे। ये जैसे मैंने यहाँ पर ब्लू कलर को रोल कर लिया है, इसको भी इस पर लगा देंगे। इसको मैंने कट नहीं किया, बल्कि बाकी के कलर्स मैं एक साथ एंड पे कट कर लूँगी। मैं यहाँ पर छः कलर्स की रेनबो बना रही हूँ और बारी बारी सारे कलर्स इसी तरह ऐड करते जाएंगे। तो ये देखें, ये सारे कलर्स मैंने ऐड कर दिए हैं। अब इसको नाइफ़ से कट कर लेंगे। अच्छा, ये मेरी फ़र्स्ट ट्राई थी fondant से कोई टॉपर बनाने की। ये बिल्कुल परफेक्ट तो नहीं बना, लेकिन काफ़ी ठीक बन गया है। आप भी मुझे कमेंट करके बताइएगा कि ये कैसा बना है। अच्छा, इनको आपस में स्टिक करने के लिए मैं पानी का यूज़ कर रही हूँ। मेरा ब्रश मुझे नहीं मिल रहा था, इसलिए मैं यहाँ पर ईयरबड का यूज़ कर रही हूँ। हल्का हल्का सा पानी इनके दरमियान में लगा देंगे तो ये सारी स्ट्रिप्स आपस में जुड़ जाएंगी। इसी तरह टूथपिक लेंगे और उसको थोड़ा सा पानी में डिप करके इस तरह से हम fondant में डाल देंगे। जिस केक के लिए मैं ये टॉपर बना रही हूँ वो भी मैं आपसे बहुत जल्द शेयर करूँगी। और टॉपर्स जो हैं वो आपने एक से दो दिन पहले से बना के रख लेने हैं, ताकि जब वो केक पे लगाने हों तो वो अच्छे से ड्राई हो चुके हों। अच्छा, यहाँ पर आप ये भी कर सकते हैं कि किसी कार्डबोर्ड का पीस कट कर लें रेनबो के साइज़ का ही, और इसी शेप में उस पर हल्का सा ब्रश से पानी लगा के आप ये रेनबो उसके ऊपर चिपका दें। मैंने ये स्टेप नहीं किया क्योंकि मैं ये घर के लिए ही केक बना रही थी और मुझे टॉपर ऐड करके फ़ौरन ही केक को कट कर लेना था। अच्छा, यहाँ पर मैंने एक कार्डबोर्ड लिया था, उस पर क्लाउड की शेप ड्रॉ कर ली थी और उसको कट कर लिया था। Fondant को मैंने थोड़ा सा कॉर्नफ्लोर लगा के बेल लिया है और उस पर ये क्लाउड रख के नाइफ़ की मदद से कट कर लिया है। क्लाउड्स के कटर्स भी बाज़ार से मिल जाते हैं, लेकिन मेरे पास वो नहीं था तो मैं इस तरह बना रही हूँ। इसके जो एजेस हैं उनको मैंने ईयरबड की मदद से राउंड कर लिया है और ये देखिए हमारा क्लाउड टॉपर बन गया है। इसी तरह एक और बना लेंगे। अब इनको मैंने रेनबो पे हल्का सा पानी लगा के चिपका दिया है और ये रेनबो केक बोर्ड के साथ ना चिपक जाए इसलिए मैंने इसके नीचे एक प्लास्टिक का पीस रख दिया था। वीडियो अच्छी लगी है तो थम्स अप दें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी कर लें। दुआ में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।